नमस्कार। साल को शुरू हुए अभी सिर्फ चौदह दिन हुए हैं और एक खबर आई भारत के लिए, अच्छी खबर आई। खबर ये कि इंडिया की बनाई हुई indigenous missile, in fact India की इंडिजिनस मिसाइल जो है ये रशिया के साथ जॉइंट वेंचर में बनी हुई है, लेकिन बनी इंडिया में। ऐसा नहीं है कि हमने कहीं से इंपोर्ट की टेक्नोलॉजी बनाई, दोनों ने जॉइंट वेंचर में बनाई, जिसका नाम है Bhramos. Bhramos इसका नाम क्यों है? इसको दो नदियों के नाम पे रखा गया, ब्रह्मपुत्र और मॉस्को, दो नदियों के नाम पे रखा गया ये Bhramos मिसाइल। इसके लिए जो बोला जाता है, इसके लिए बोला जाता है कि जिस भी डिफेंस एक्सपो में ये चली जाती है उसमें अपने सेगमेंट की सारी मिसाइल्स को डिफीट कर देती है। ऐसी काबिल मिसाइल, और इसके लिए ऑर्डर आया फिलीपींस से, 374 million Dollars का ऑर्डर आया है और वो चाह रहे हैं कि ये supply anti ship missile system के लिए आए। फिलीपींस की नेवी इसे यूज़ करेगी। उन्होंने नोटिस ऑफ अवार्ड भी दे दिया है, कम्युनिकेट कर दिया है Bhramos ऑफिशियल्स को। साथ में उन्होंने ये भी बोला कि भाई हमें, हमें बता दिया जाए कि ये आप दे सकते हैं कि नहीं। इंडिया क्यों मना करेगा, दे देगा। इनफैक्ट ये वही Bhramos है जिसको बनाने के लिए फैक्ट्री लगी थी, फैक्ट्री लगा रहे हैं अभी उधर, जो योगी जी का जो डिफेंस प्रोडक्शन का जो प्रोग्राम है उसमें फैक्ट्री लगेगी, यूपी में ही बनेंगी ये अब, उत्तर प्रदेश में। इन, और अभी सिर्फ तीन दिन पहले 11 तारीख को, 11 जनवरी को इसका एक सुपरसोनिक मिसाइल का टेस्ट भी किया गया। टेस्ट के बाद आया तो ये <coughs> इनफैक्ट, इनफैक्ट एक टेस्ट आईएनएस विशाखापट्टनम से किया गया और आईएनएस विशाखापट्टनम भी हमारा लेटेस्ट शिप है, इंडिजिनस शिप है। तो ये, ये ऐसी मिसाइल है जिसमें लगभग सारे वर्ल्ड के कंट्रीज इस पे पैनी नज़र रखे हुए हैं कि मिसाइल कितनी काबिल है और कितनी सटीक, इसकी सटीक जो मारक क्षमता है, एग्जैक्ट लोकेशन पे लगना, ये अनमैच्ड है। और इसकी, इसके 2.8 मैक की स्पीड, यानी कि आवाज़ की गति से, ध्वनि की गति से 2.8 टाइम्स फास्ट चलना, ये, ये भी एक चमत्कार है, ये भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और इसको ये दो चीज़ें बहुत सपोर्ट कर रही है। इंडिया ने तो इसे लगभग नेवल प्लेटफॉर्म्स में लगभग सारी जगह लगा दिया है, लेकिन ये जो कॉन्ट्रैक्ट आया है ये प्राइम मिनिस्टर मोदी का आत्मनिर्भर भारत के लिए एक बड़ा अचीवमेंट है। साथ में मेक इन इंडिया कैंपेन के लिए भी हम लोग पहले सब कुछ इंपोर्ट किया करते थे, लेकिन अब एक्सपोर्ट वाली सिचुएशन आ गई है। हम लोग Bhramos एक्सपोर्ट कर रहे हैं। इनफैक्ट ये Bhramos जो है इससे पहले भी कुछ कंट्रीज़ ने ली है हमसे और <clears throat> इसमें इंटरेस्ट बहुत सारे कंट्रीज़ ने दिखाया। मैं अगर आपको बताऊं तो ये फिलीपींस को देना एक बड़ी चीज़ बनती है। क्यों बड़ी चीज़ बनती है? फिलीपींस चाइना के एकदम पड़ोस में, उसको खतरा है, वो साउथ चाइना सी फिलीपींस से लगा हुआ है और जिस साउथ चाइना सी पे दोनों कंट्रीज फिलीपींस अपना हक बताता ही ऑफ कोर्स, लेकिन चाइना उस साउथ चाइना से पूरे को अपना बताता है। तो चाइना का जो एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी है उससे बचने के लिए उसके मिसाइल, उसकी शिप्स और उसकी सबमरीन्स वहाँ घूमें, उसके लिए Bhramos लगी होगी, तो ये जो मिसाइल है बहुत हेल्पफुल होगी उनके लिए। फिलीपींस ने अगर ख़रीदी है तो ये इंडिया और फिलीपींस का एक एक तरीके से कोऑर्डिनेशन भी दिखता है अगेंस्ट चाइना। इनफैक्ट <clears throat> इसे इस कंट्री को पे, इस इस मिसाइल में इंटरेस्ट इससे पहले वियतनाम दिखा चुका है, वियतनाम भी उसी एरिया में चाइना से ही त्रस्त है। ब्रूनाई दिखा चुका है, वो भी उसी एरिया में चाइना से ही त्रस्त है। साथ में कुछ और कंट्रीज भी दिखा चुके हैं, जैसे कि South Africa, Egypt, Oman, Chile. तो चिली उस साइड है आ, अपना आ, उसका उसका कोई कंपटीशन, अर्जेंटीना उसके पड़ोस में भी एक बड़ी पावर है, कोई उससे बड़ी चीज़ नहीं है। <coughs> ओमान ओमान जो है गल्फ कंट्री है, तो ओमान को भी कोई इतना बड़ा खतरा नहीं, खतरा होगा तो किसी एक आध से इसराइल वगैरह से वो समझता हो तो, लेकिन ओमान को कोई खतरा नहीं है, ओमान भी मानता है कि इसराइल से कोई खतरा नहीं है। आ, लेकिन ये लोग अपनी सिक्योरिटी के लिए, इजिप्ट भी अपनी सिक्योरिटी के लिए ले रहा है, ठीक है, वो सारी बातें मानी जा सकती हैं। लेकिन इसको जो इसको इसको मा, ये मिसाइल मांगी मलेशिया ने, वो चाह रहे थे कि उनके केदा केदा क्लास वॉरशिप पे और जेट फाइटर्स पे लगे। मलेशिया भी उसी एरिया से आ रहा है, चाइना की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसीज़ के खिलाफ है। तो आप ये समझिए कि कौन से कौन से कंट्रीज़ हैं। ये मलेशिया वही है जिसने जो कि अभी कुछ दिन पहले तक टर्की और पाकिस्तान के साथ मिल करके एक नई मुस्लिम उम्मा बना रहा था, ये भी हमसे मांग चुका है। इससे भी बातचीत हमारी जारी है, बातचीत हमारी सबसे जारी है, कुछ से ख़त्म हुई हो तो दूसरी बात, लेकिन हमारी जनरली बातचीत सबसे ज़्यादा जारी है। वियतनाम, इंडोनेशिया, वेनेजुएला। अब वियतनाम तो आप जान ही रहे हैं कि वो चाइना की एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी के खिलाफ है। इंडोनेशिया, मलेशिया, ये पूरा का पूरा एरिया जो कि चाइना से जुड़े कंट्रीज़ हैं, ये सारे एरियाज चारे इंडियन मिसाइल किसके खिलाफ, किस कंट्री के खिलाफ, ये ये सारा के सारा ना चाइना के खिलाफ हो रहा है। क्यों? चाइना पाकिस्तान एक्सेस जो है वो एक खतरा बन रही है इस रीजन में। इनफैक्ट ये एक इंडियन एरोस्पेस इंडस्ट्री के लिए तो गर्व फक्र की बात है ही कि हमारी मिसाइल्स सारे वर्ल्ड के बड़े वर्ल्ड के जैसे बोलते हैं ज़्यादातर कंट्रीज़ उस पर पैनी नज़र रखते हैं, और कुछ बड़े कंट्रीज़ ने उसे ख़रीदने की <clears throat> पेशकश भी की है। एक ने तो हमें दे ही दिया, इससे पहले भी कुछ जगह लगे। ये पूरा का पूरा गेम, ये पूरा का पूरा गेम इंडिया की, और मैं प्राइम मिनिस्टर मोदी की बोलूँगा तो लोग बोलेंगे कि ये गोदी मीडिया है और ये बिका हुआ है और मोदी का क्या बोलते हैं उसे भक्त है।
अगर, अगर मैं ये बोलूं कि हमारी इसरो दूसरे कंट्रीज़ के सैटेलाइट्स लॉन्च करती है, तो ये क्या राजीव गांधी की अचीवमेंट नहीं कि उन्होंने किया? मैं उसको भी बोलता हूँ। बहुत सारे लोग मुझे, अ, मेरे वीडियोस में बोलते हैं कि तुम, अ, मोदी की तारीफ़ करते हो, लेकिन जब मैंने ये बोला कि हमारे कंट्री में कुछ लोगों के रोल मॉडल राजीव गांधी है, तो दूसरी तरफ से भी मेरे ऊपर कमेंट्स आए। कमेंट्स से मैं नहीं डरता, कमेंट्स आप कीजिए, अच्छा लगेगा, मुझे भी पता लगेगा कि मैं क्या गलत बोल रहा हूँ। लेकिन the fact is कि यहाँ पे प्राइम मिनिस्टर मोदी की एक अचीवमेंट है, और ये अचीवमेंट ये है कि उन्होंने मेक इन इंडिया, इससे पहले Bhramos पहले से बनी हुई थी, नो डाउट अबाउट it, लेकिन उसका मास स्केल प्रोडक्शन और उसका एक्सपोर्ट पे जो फोकस उन्होंने दिया, और हमारे, अ, एच ए एल जो, अ, एच ए एल का जो तेजस है, ये था राजीव गांधी के टाइम का प्रोजेक्ट, और राजीव गांधी ने इस प्रोजेक्ट को बच्चे की तरह पाल के बनाया। डिलेज रहे, सब कुछ रहा, लेकिन उसको एक्सपोर्ट ओरिएंटेड बनाने का काम हम लोगों की पिछली गवर्नमेंट्स ने और इस गवर्नमेंट ने, मतलब मनमोहन सिंह गवर्नमेंट और इस गवर्नमेंट दोनों ने किया और बहुत अच्छी तरह से किया। साथ में Bhramos की एक खूबी, Bhramos पे जो हम बात कर रहे थे, Bhramos की एक खूबी, इसको डिटेक्ट करना टफ होता है क्योंकि ये इस लेवल पे, उस हाइट पे उड़ती है कि इसको डिटेक्ट करना टफ होता है। एक्सपर्ट्स बोलते हैं इसे डिटेक्ट करना टफ होता है, लेकिन, अ, बहुत सारे एक्सपर्ट्स का व्यू अलग भी है। जहाँ तक बात ये कि हमारी जो Bhramos है, ये मिसाइल, ये मिसाइल अब चाइना और पाकिस्तान दोनों के लिए इसके टक्कर की मिसाइल बनाना मुश्किल हो रहा है। चाहे पचास हज़ार, अ, टेस्ट कर ले पाकिस्तान या चाइना, लेकिन इसके टक्कर की मिसाइल बनाना मुश्किल हो रहा है। पूरी वर्ल्ड के पास इसका कोई जवाब नहीं है। और ये मिस-, ये जो हमें ऑर्डर्स मिल रहे हैं, इससे तो बहुत क्लियर हो रहा है कि, अ, किस टाइप की मिसाइल है और कितनी बढ़िया मिसाइल है। और ये डिफेंस के, उम, जो अम्ब्रेला बनता है या मिसाइल सिस्टम है, उसकी मिसाइल है। यानी कि कोई भी, कोई भी दुश्मन की, अ, सबमरीन या, या शिप को जो आपके एरिया में आ गई और जिसको आप टारगेट करना चाह रहे हैं, वो बच के नहीं जा सकती अगर आप उसके ऊपर Bhramos दाग दें तो। शिप या सबमरीन जो है वो दाएं बाएं मुड़ेगी भी तो Bhramos उसको कहीं पे भी जाके ट्रैक कर लेगी। ये, ये Bhramos की नहीं खूबी, कुछ मिसाइल्स की और भी है, लेकिन Bhramos से बढ़िया काम ये कोई और नहीं कर पाता। ये इंडियन टेक्नोलॉजी ही है, ये इंडियन टेक्नोलॉजी ही है। और इनफैक्ट, अ, मॉस्को की भी टेक्नोलॉजी है, रशिया की भी टेक्नोलॉजी है, नो डाउट अबाउट, लेकिन इसका ज़्यादातर क्रेडिट इंडिया को दिया जाता है क्योंकि इंडिया इसमें मेजर पार्टनर है। खैर, इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर मिलेंगे। नमस्कार, जय हिंद।